दिना 24 फरवरी 2023 को जन्पत प्रयाग राज के थाना धूमन गन छेतर के जैनती पुर्व में शिरी उमेश पाल और उनके दो सुरक्षा कर्मी के ऊपर जानलेवा हमला की घटना कारित की गई थी इस घटना में शिरी उमेश पाल एवं एक सुरक्षा कर्मी की दुखत मृत्य हुई एवं एक सुरक्षा कर्मी का इलाज चल रहा है जिनकी कंडिशन अभी क्रिटिकल है इस घटना के संबन्द में 24 पटा 25 की रातरी और 25 तारी की सुभा शिरी उमेश पाल की पत्री के दवारा मुकदमा बंजी कृत कराया गया धारा 147, 148, 148, 302, 307, 506, 34 भादवी विस्पोटक पतार्थ अधिनेयों की धारा 3 एवं 7 CLA Act के अधर गत इस मुकदमे में माफिया अतीक एहमद, माफिया की पतनी शाहिस्ता परवी, माफिया का भाई अशिरफ, एवं इनके अन्य पुत्र, ये साजिश करता के रूप में नामज़द है एवम माफिया अतीक एहमत का एक पुत्र एवम दो नामजद इनके साथी वा नौ अन्य अग्याद साथी के विरूद मुकदमा पंजिकृत किया गया है इस मुकदमे में जन्पत प्रयागराज की पुलिस की दस्टी में इसमें इन अपराधियों के लूड़ने तलाशने और इनके विरूद कठोरतम का रही करने के लिए इस समय जगे जगे दबिश दे रही हैं लोगों से कुश्टाच कर रही हैं और आज पुलिस कमिशनर जन्पत प्रयागराज मैं यहां की जन्दा को आश्वस्त करना चाहता हूं कि इस जगन्य कांड में इस दुखद कांड में जो भी माफिया और माफिया के साथी समलित हैं उनके विरुद्ध पुलिस की कठोरतम कारवाही अमल में लाई जाएगी जो की भविशे के लिए एक नजीर बनेगी